Hello, so welcome to Easy Prep. तो ये वाले वीडियो पे जो हम अभी आपका एग्जाम हुआ था उसी के बारे में डिस्कस करेंगे। अ, तो इस वाले सेक्शन में पर्टिकुलरली इंग्लिश के बारे में ही डिस्कस करेंगे। सेक्शन वाइज करता है, क्वांट और रीजनिंग वाला अपलोड होने में थोड़ा सा टाइम लग जाएगा, ये कल तक भी हो सकता है, ठीक है। तो वीडियो को और बिना देरी के शुरू कर लेते हैं। और हाँ, पहले मैं एक बार बोल देता हूँ, I am not a teacher of English, तो अगर कुछ गलत हुआ नहीं बोलना, आंसर की से आप मिला लेना, तो मुझे जो लगता है सही है मैं उनको आपको बताता हूँ, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन आया था कि in an election those in power should feel obliged to compete with their opponents on equal terms. उसके बाद Ravi is married to a cousin of mine. उसके बाद he complains about pain in the head. After much confrontation they give in, ठीक है। चलो, a lot of business happens over the internet. अभी आर्टिकल के बारे में ये डिस्कस है, ठीक है। आर्टिकल जो है तो इसमें पहले वाला में द होगा। This cost मी, देखो अगर ये अगर क्वेश्चन देखोगे ना तो क्वेश्चन मुझे लगता है कि ये उन्होंने गलत किया, क्योंकि दिस दिया है, सिंगुलर है और इसके बाद कॉस्ट है, मेरे हिसाब से ये कॉस्ट होना चाहिए था, ठीक है। ये मेरे हिसाब से है, बाकी आप लोग मुझसे बेहतर जानते हो, आप लोग को पता होगा, तो फिर भी मेरे हिसाब से this cost me, cost me, इसमें नो मन, मतलब कोई भी आर्टिकल नहीं बनता है, क्योंकि हंड्रेड रुपी भी देता ना अगर यहाँ पर, तब शायद से इसमें ए बैठ सकता था, ठीक है। अब तो इसमें नहीं है कुछ, मतलब रुपीस दिया है तो इसमें कोई आर्टिकल बैठना नहीं चाहिए। We watched television all through the night, मतलब यहाँ पर भी कोई स्पेसिफिक नहीं है तो इसमें भी कोई आर्टिकल नहीं बनना चाहिए। उसके बाद in this way the game came to an end, ठीक है, तो ये एन हो जाएगा आपका। चलो अभी जो सिनोनिम्स है, सिनोनिम्स के बारे में बोलते हैं तो पहले तो आपका सब्सक्राइब आया था, तो सब्सक्राइब मतलब अभी आपको भी अपना चैनल जो है इसको सब्सक्राइब करना है, लाइक कर देना है, शेयर कर देना है और सब्सक्राइब, हाँ सब्सक्राइब करना है। तो सब्सक्राइब मतलब क्या, आप मेरे साथ जुड़ सकते हो, मतलब जुड़ते हो, तो ये क्या हो जाएगा आपका, ज्वाइन हो जाएगा ये। उसके बाद कंप्लीमेंट, कंप्लीमेंट मतलब किसी को कंप्लीमेंट देना मतलब उसको एडमायर करना, एडमिरेशन। चलो अभी है कि एंटोनिम्स, ठीक है, मतलब कि जो अपोजिट मीनिंग है, तो अपोजिट में क्या होगा, फर्स्ट जो क्वेश्चन आया था ये था आपका इराडिकेट। तो इराडिकेट मतलब क्या होता है कि बेसिकली उठा लेना, मतलब अ, अ, अगर ऑप्शन में भी देखो ना तो अप्रोट, डिसमेंटल, एलिमिनेट, ये सारे के सारे सिमिलर वर्ड्स है। डिफरेंट कौन सा है, इम्प्लांट, मतलब इम्प्लांट बेसिकली, हाँ। उसके बाद एस्टीम, एस्टीम मतलब किसी का बोलते हैं ना सेल्फ एस्टीम, रिस्पेक्ट होता है, तो इसका अपोजिट कौन सा हो जाएगा, ये डिसरिस्पेक्ट हो जाएगा।
हाँ अभी कौन सा करेक्ट स्टेटमेंट है, ठीक है, ये आप थोड़ा सा पढ़ लेना, मैं बस सही उत्तर आपको बता मतलब बोल देता हूँ। तो पहले में he earns his bread with the sweat of his brow, तो ये सही है। उसके बाद का अगर देखोगे तो the presence of so many man is encouraging, ये भी सही है। अगर देखोगे तो uh, हाँ इसमें क्या गलत है, दूसरा में, दूसरा में आर यहाँ पर नहीं बैठना चाहिए, इज होना चाहिए। उसके बाद the presence of so many man encourages अगर होता तब भी ये सही होता, लेकिन यहाँ पर एनकरेज दिया है तो ये गलत है। The presence of so many man, यहाँ पर मैन है, एम ई एन होना चाहिए, ये इसीलिए गलत है। उसके बाद he went there on foot, ये गलत है। ही वेंट देयर वॉकिंग, ये भी गलत है। He went there with foot, ये गलत है, तो सही है ये he went there by walking. उसके बाद wanted a lady flying to England a piano, ये तो गलत ही है, कुछ भी लिखा है। Wanted for a lady a piano flying to England, ये भी गलत है। Wanted a piano for a lady flying to England, ये सही है, ये तो गलत होगा, ठीक है। तो ये वाला मैं, ये सही है, थर्ड वाला ऑप्शन जो है ये सही है, ठीक है। चलो अभी जो कॉम्प्रिहेंशन है, पैसेज है, उसके बारे में देख लो। तो एक बार ना आप पढ़ लेना, मैं अभी पढ़ चुका हूँ इसको। तो पैसेज क्या किसके बारे में है, बैक्टीरिया के बारे में है, जिसने भी मतलब मार्क किया इसको ना, सही से मार्क किया। तो पहले अगर देखोगे ये बैक्टीरिया के बारे में है, बोलते हैं। उसके बाद bacteria have the ability to, उसके बाद अगर देखोगे ना इसमें, हाँ ये है एडप्ट, एडप्ट देमसेल्व्स, तो ये होगा जाएगा आपका एडप्ट। उसके बाद बैक्टीरिया कॉज, बैक्टीरिया क्या कॉज करता है, अगर देखोगे, अगर इसमें ना आपको पढ़ना चाहिए, फिर से मैं भूल गया क्या लिखा था, मैन स्किल्स, ये डिजीज़ होगा है ना, डिजीज़ होगा शायद से। फॉर्चुनेटली आवर सिस्टम, हाँ अच्छा चलो एक बार आप देख लेना कौन सा है। और इसका लास्ट वाला जो है <clears throat> आवर बॉडी ओन कैपेसिटी, ये मार्क ऑलरेडी है, ठीक है। मैं ज़्यादा नहीं पढ़ा, ज़्यादा ध्यान से नहीं पढ़ा, बस एक दो लाइन ही पढ़ा था पहले भी, तो मैं सोचा था ये डायरेक्ट ही आएगा, फिर भी जो ही है ज़्यादा तो टफ नहीं है। तो एक दो क्वेश्चन है जिसमें आपका डाउट हो सकता है, तो इंग्लिश पे अगर 20 में से आप 18 अच्छे से बना के आओगे ना, तब भी आपका बहुत अच्छा मार्क है इंग्लिश में, ठीक है। तो बाकी का वीडियो अभी आ जाएगा, जल्दी जल्दी मैं बना रहा हूँ। तो अगर वीडियो अच्छा लगता है लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना, कमेंट में आप बताना आपका अटेम्प्ट कितना था। तो मिलते हैं अगले वाले वीडियो पे, तब तक के लिए tata bye bye, take care and peace.